नमोस्तु गुरुदेव, हमारे पूरे परिवार की तरफ से नमोस्तु। रोज सुबह शांति धारा देखते हैं और उसका बहुत अच्छा लाभ लेते हैं। कृपा कर उसका थोड़ा सा संक्षेप में अर्थ बताएं ताकि उसका और आनंद ले सकें।
देखिए, शांति धारा क्या है? जगत की शांति की मंगल कामना से किए जाने वाले अभिषेक को ही शांति धारा कहते हैं। समझ गए? ये बड़े प्राचीन काल से प्रवर्तित है। शांति धारा का सबसे प्राचीन उल्लेख मुझे आदि पुराण में देखने को मिलता है। आदि पुराण में दो प्रसंग आता है जहां शांति धारा का प्रसंग आता है। एक, भगवान का जन्माभिषेक करने के उपरांत इंद्र जगत शांति के लिए अभिषेक करता है, ऐसा उल्लेख है जो शांति धारा का प्रमाण है। दूसरा उल्लेख आता है जब भरत चक्रवर्ती को 16 अशुभ सपने आए, उसका मन उद्विग्न हो गया, वो बड़ा बेचैन परेशान हुआ। तो उन्होंने अपने शांति के लिए, उस अरिष्ट के निवारण के लिए अनेक कर्म किए। उनमें पात्र दान और भगवान का अभिषेक भी शामिल है। तो शांति के लिए किया जाने वाला अभिषेक शांति धारा, समझ गए? तो देश में आज बहुत शांति धारा का प्रचलन है। इससे लोगों का मन शांत होता है, जीवन में सकारात्मक बदलाव आता है और बहुत सारे लोगों ने अनुभव भी किया है। तो इस शांति धारा में अलग अलग मंत्र हैं। अब मंत्रों का अर्थ क्या बताऊं, हम लोग नमोकार मंत्र बोलते हैं, उसके बाद हम जो शांति धारा कराते हैं उसमें शांति मंत्र के साथ कुछ पिंडाक्षरों का प्रयोग है। हमलर व्योम भमलर व्योम आदि, पूरा बोलूंगा तो टाइम लगेगा। 8 मंत्र ये हमारे जीवन को अष्ट गुणों से मंडित करने में समर्थ है। संसार के सभी अनिष्ट के निवारण के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ये बड़े प्रभावी मंत्र है, शांति विधान में इनका प्रयोग है। इसके उपरांत हम रिद्धि मंत्रों का प्रयोग करते हैं। 48 रिद्धियां हैं। नमो जिनानवादी, ये गणधर वलय के मंत्र हैं। इनका अचिंत्य प्रभाव माना जाता है। जैसे नमोकार का प्रभाव है वैसे इसका प्रभाव है। तो नमोकार मंत्र, फिर शांति मंत्र, और शांति मंत्रों के उपरांत ये रिद्धि मंत्रों का प्रयोग करते हैं, इसका बड़ा लाभ होता है। अब इन मंत्रों की पूरी व्याख्या करूं तो कई दिन निकल जाएंगे, उसके लिए आपको अलग से समय निकालना होगा। लेकिन मैं एक बात कहता हूं, मंत्रों के संदर्भ में मंत्र के लिए अर्थ ज्ञान की जरूरत नहीं है, केवल श्रद्धा की जरूरत है।
कोई भी मंत्रोच्चार किया जाए, आपको उसका अर्थ समझ में नहीं आए, समझने की कोशिश भी मत लगाओ करो, बस ये सोचो ये मंत्र हमारे और जगत के कल्याण का कारण है। अगर आपको याद है तो साथ साथ दोहराते रहो, और याद नहीं है तो उसकी अनुमोदना करते रहो, जादुई प्रभाव पड़े।
नमोस्तु गुरुदेव।